आज की इस वीडियो में आपको बताने वाला हूँ whatsapp का delete chat wapas kaise laye। दोस्तों यहाँ पे आप देख सकते हैं ये रहा मेरा whatsapp और कई बार क्या होता है गलती से आपका यहाँ पे कोई मैसेज डिलीट हो जाता है, कोई चैट डिलीट हो जाता है। सो यहाँ पे whatsapp के अंदर एक ऑप्शन होता है जिसकी मदद से आप बहुत ही आसानी से अपने delete chat को वापस ला सकते हैं। अगर आपको पता नहीं है whatsapp का delete chat को वापस कैसे लाया जाता है तो फिर इस वीडियो को ध्यान से लास्ट तक देखते रहिए। आज की इस वीडियो में आपको स्टेप बाय स्टेप इसी के बारे में बताने वाला हूँ। हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे इस यूट्यूब चैनल Info Tube में। तो दोस्तों चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। whatsapp का delete chat को वापस लाना काफ़ी ज़्यादा आसान है, बस आपको वीडियो को ध्यान से लास्ट तक पूरा देखना है। और अगर आपको वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज़ वीडियो को लाइक, साथ ही साथ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। दोस्तों यहाँ पे सबसे पहले तो मैं whatsapp को ओपन कर लेता हूँ। अब यहाँ पे whatsapp ओपन करने के बाद आपको ऊपर के साइड में जो थ्री डॉट का ऑप्शन देखने को मिलता है इस पर आपको आ जाना है। जैसे आप यहाँ पे आ जाते हैं सिंपली आपको सेटिंग वाले ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। अब दोस्तों सेटिंग पे आने के बाद आपको नीचे के साइड में आना है और यहाँ पे एक चैट का जो ऑप्शन देखने को मिलता है इस पर आपको क्लिक करना है। यहाँ पे आने के बाद नीचे के साइड में आपको एक ऑप्शन देखने को मिलेगा चैट बैकअप का, इस पर आपको क्लिक करना है। अब दोस्तों यहाँ पे आने के बाद आपको यहाँ पे ध्यान से देखना है आपका चैट का यहाँ पे बैकअप हुआ है या फिर नहीं हुआ है। यहाँ पे जो बैकअप वाला बटन है इस पर आपको बिल्कुल भी क्लिक नहीं करना है, बस आपको यहाँ पे देख लेना है। यहाँ पे अगर आपका चैट का बैकअप हुआ है तो जो है आपको सिंपली बाहर आना है। बाहर आने के बाद चलिए मैं आपको दिखाता हूँ कैसे हमारा जो है delete chat वापस आता है। सबसे पहले तो यहाँ पे हम कुछ चैट को सेलेक्ट कर लेंगे कुछ इस प्रकार से, और यहाँ पे सेलेक्ट करने के बाद हम जो है सभी चैट को यहाँ पे डिलीट कर देंगे, ठीक है। यहाँ पे आप देख सकते हैं मैंने जो है डिलीट वाला बटन पे क्लिक किया और यहाँ पे हमारा चैट जो है वो डिलीट हो चुका है। फाइनली आप देख सकते हैं हमारा पूरा का पूरा whatsapp चैट यहाँ पे डिलीट हो गया। अब जो मुझे अपने delete chat को वापस लाना है, डिलीट मैसेज को वापस लाना है। चलिए मैं आपको बताता हूँ कैसे whatsapp का delete message वापस आएगा। अब दोस्तों यहाँ पे delete message को वापस लाने के लिए सिंपली आपको करना क्या है, अपने मोबाइल फ़ोन के सेटिंग में आ जाना है। सो यहाँ पे आप देख सकते हैं ये रहा मेरा मोबाइल फ़ोन का सेटिंग। सिंपली हम इसको ओपन कर लेते हैं। मोबाइल फ़ोन के सेटिंग में आने के बाद आपको नीचे के साइड में जाना है और दोस्तों यहाँ पे आपको एक ऑप्शन देखने को मिलेगा ऐप्स नाम का, कुछ इस प्रकार से। सिंपली आपको ऐप्स वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है। जैसे आप यहाँ पे आ जाते हैं सिंपली आपको जो है यहाँ पे मैनेज ऐप्स का जो ऑप्शन देखने को मिल रहा है इस पर आपको क्लिक करना है और यहाँ पे आने के बाद आपको whatsapp को ढूंढ लेना है। अगर आपको यहाँ पे whatsapp नहीं मिल रहा है तो ऊपर के साइड में सर्च कर दीजिए, यहाँ पे आपको लिखना है whatsapp। यहाँ पे आप देख सकते हैं ये रहा मेरे फ़ोन के अंदर whatsapp, इस पर आपको क्लिक करना है और यहाँ पे whatsapp के ऐप इन्फो पे आपको आ जाना है। अगर आपके मोबाइल फ़ोन में कुछ इस प्रकार से whatsapp नहीं खुल रहा है तो दोस्तों यहाँ पे आपको सिंपली whatsapp पर थोड़ा देर दबा करके रखना है। यहाँ पे आई बटन आपको देखने को मिल जाएगा और ऐप इन्फो लिख करके भी आ सकता है। सिंपली आपको इस पर क्लिक करना है। अब दोस्तों यहाँ पे आप देख सकते हैं फाइनली उसी सेटिंग के अंदर दोबारा से हम आ गए। यहाँ पे आने के बाद सिंपली आपको जो है स्टोरेज पे क्लिक करना है, क्लियर डेटा पे क्लिक करना है और यहाँ पे क्लियर ऑल डेटा पे जो है आपको क्लिक कर देना है।
यहाँ पे आपको डिलीट वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है। फाइनली दोस्तों 50% हमारा काम हो चुका है। अब जो है आपको दोबारा से whatsapp को यहाँ पे ओपन कर लेना है। whatsapp ओपन करने के बाद आपको यहाँ पे नेक्स्ट पे क्लिक करना है। यहाँ पे एग्री एंड कंटिन्यू पर क्लिक करना है। यहाँ पे आने के बाद आपको अपना मोबाइल नंबर डाल देना है। मोबाइल नंबर डालने के बाद आपको यहाँ पे नेक्स्ट वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है। नेक्स्ट पे आने के बाद यहाँ पे आपको ओके वाला बटन पर क्लिक करना है। अब दोस्तों यहाँ पे आने के बाद आपके नंबर पे ओटीपी आएगा जो कि ऑटोमेटिक ले लेगा। सबसे मेन इंपॉर्टेंट काम आपका यहाँ से स्टार्ट होता है। यहाँ पे ध्यान से देखिएगा, सिंपली आपको कंटिन्यू पर क्लिक करना है, परमिशन को यहाँ पे अलो कर देना है और यहाँ पे परमिशन अलो करने के बाद यहाँ पे आपके सामने दो ऑप्शन आ जाएगा, पहला री स्टोर का और दूसरा यहाँ पे स्किप का। अब दोस्तों यहाँ पे री स्टोर वाला जो बटन है ना, यहीं से आपका डिलीट चैट वापस आता है। आपको यहाँ पे स्किप वाले बटन पे गलती से भी क्लिक नहीं करना है। सिंपली आप री स्टोर वाले ऑप्शन पे क्लिक कर दीजिए। जैसे आप यहाँ पे रीस्टोर वाला बटन पे क्लिक कर देते हैं, यहाँ पे कुछ इस प्रकार का इंटरफेस आएगा और आपका जो भी डिलीट चैट है वो वापस आना स्टार्ट हो जाएगा। यहाँ पे फिर से आपको रीस्टोर वाला बटन पे क्लिक कर देना है। फिर से आपको थोड़ा देर वेट करना है, आपका डिलीट चैट डिलीट मैसेज वापस यहाँ पे आना स्टार्ट हो जाएगा। जैसे ये वापस आ जाता है, सौ परसेंट कंप्लीट हो जाता है, सिंपली आपको नेक्स्ट वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है। दोस्तों यहाँ पे आने के बाद आप देख सकते हैं हमारा डीपी भी यहाँ पे लग गया। अब जो आपको फिर से नेक्स्ट वाला जो ऑप्शन देखने को मिल रहा है इस पर आपको क्लिक करना है। जैसे आप यहाँ पे क्लिक कर देते हैं, आप फाइनली देख सकते हैं यहाँ पे मैंने काफ़ी सारा जो है चैट को, काफ़ी सारे मैसेज को आपके सामने यहाँ पे डिलीट किया था और फाइनली हमारा जो है डिलीट चैट यहाँ पे वापस आ गया। कुछ इस प्रकार से आप भी whatsapp के डिलीट चैट को, डिलीट मैसेज को वापस ला सकते हैं। वीडियो आपको कैसा लगा मुझे कमेंट बॉक्स में जरूर से बताइएगा। वीडियो को लाइक करना, साथ ही साथ चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।